हेलो दोस्तो असलावलेकूम कैसे हो देखो मैं आपके लिए आज यह बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लेका आई हूँ यह हापडवल के रोशियर से बनता है और हम इसको दोनों तरफ से यूज कर सकते हैं चली शुरू करते हैं इसके लिए मैंने यह कॉटन का धागा लिया है सबसे पहले हम चैन बनाएंगे आप अपनी मर्जी के हिसाफ से चैन रख सकते हैं जितना चोड़ा आपको पैटर्न चाहिएगा चैन की लंबाई आपके पैटर्न की चोड़ाई होगी इस तरह से बनाते हुए हम जाएंगे हम इस तरह से बनाते हुए चैन बना लेंगे पूरी मैं अपनी वर्जी से रख रही हूँ आप अपनी वर्जी से अपने हिसाब से रखेगा यह देखें मैंने चैन बना लिए है अब हम एक चैन छोड़के दूसरी वाली चैन में इस तरह से दहागे को इस तरह से करेंगे इस पर उंगली रखेंगे और एक चैन छोड़के दूसरी वाली चैन में इस तरह से डाल करके दहागे को दाएंगे और इस तरह हम हाफ डवल कुरुश्य बनेंगे यह देखिए फिर से धागा इसे करेंगे अगली वाल चैल में बनाएंगे इसी तरह से हमें बनाएंगे पहली रोव हमें इसी तरह से बनानी है यह देखिए फिर से धागा इस तरह करेंगे अंगली रखेंगे और इस तरह से निकालेंगे इस तरह से पूरा करके मैं भी आपको दिखाती हूँ यह देखिए मैंने इसको कंप्लीट बना लिया पहली लाइन को अब आप इस तरह से यह देखिए अब हम यहाँ पर यहाँ पर हम एक चैनल लेंगे यह देखे इस तरह से गुमाएंगे और पहले बारे इसी में ही सिंगल क्रोशे बनेंगे इस तरह हम बनाते हुए इस लाइन को कम्प्लीट करेंगे सिंगल क्रोशे और हाफ डबल क्रोशे का पूरा पैटन तयार हो जाता है अगर वीडियो पसंद आते थे एक लाइक शेयर जरूर करना चैनल सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह सम बनाते हुए इस पहले दूसरी लाइन को पूरा कर लेंगे वीडियो कैसे लगे आप मुझे कमेंट करके बताना अगर डिजाइन पसंद आता है तो अच्छा लगे बुरा लगे जैसा भी लगे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं यह देगे मैंने इस लाइन को कम्प्लीट कर लिया दूसरी लाइन को सिंगल क्रूशिय से अब हमें क्या करना यहां पर हम एक चैन लेंगे इस तरह से घुमाएंगे जैसा हमने पहली लाइन बनाई थी वैसे ही लेकिन इसमें हम यह जो चैन बनके आई इसके पिछले वाले पंदे में से बुनेंगे इस तरह से बागी जैसे हमने पहली लाइन बनाई थी वैसे ही यह तीस्री लाइन बनेंगी कि यह देखिए मैंने एक तीस्री लाइन कंप्लीट कर लिए देखिए आप फिर से एक चैनल लेंगे और सिंगल क्रोशिय से पूर लाइन कंप्लीट करेंगे अगर वीडियो पसंद आता है आतियत लाइक शेयर जरूर करना चैनल सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा लेना ताकि आने वाली वीडियो को शाल नोटिफिकेशन आपको मिल सके यह देखें मैंने यह कंप्लीट कर लिया थे हैं यह पैटर मैंने पहले ही बना लिया था एक और हम इसको दोनों साइट से यूज कर सकते हैं इसमें हम जैकिट बना करके टू इन वन दोन बैक और फ्रन्ट दोनों साइट से हम इसको यूज कर सकते हैं ग्राइब दूटा करें